जब लेंपिक्स होते हैं, इंटरनेशनल अवेंड्स होते हैं, स्पोर्ट्स इवेंड्स तो हम मेडल्स के मामले में सबसे नीचे आते हैं एक-एक मेडल के लिए हम लोग तरस्ते वे देखते हूं और ऐसे दिल लगता है जैसे चाइना अमरीका सारे मेडल वो ले गए हमारे में क्या कमी है? हमारे में किस चीज की कमी है? 150 करोड लोगों के देश में कोई टैलेंट की तो कमी है नी कि अगर उस टेलेंट को सपोर्ट कर दिया जाए तो हम दुनिया के किसी भी देश को स्पोर्ट के फैसिलिटीज, स्पोर्ट के इवेंट्स के अंदर हरा सकते हैं तो अब आपको मेहनत करनी है अब आपके ऊपर है कि जो ट्रस्ट देश ने आपके अंदर दिखाया वो आपको पूरा करना है आज अब आपका पूरा डेली स्पोर्ट स्कूल देखा और देखके इट वस डेली अन आई ओपनर और मैं सब को कंग्रेचिलेट करना चाहता हूं जिन जिन लोगों ने इस शांदर फैसिलिटी को क्रियेट किया इंस्टिटूशन को क्रियेट किया जब कुछ साल पहले हम लोगों ने इसको सोचा था डेली स्पोर्ट युनिवर्सिटी को जैसे अभी एक बच्चे ने पूछा और मैंने बताया उस ताइम हमारे मन में यही होता था कि एक सो चालिस करोड लोगों का देश है और जब ऑलंपिक्स होते हैं इंटरनाशनल इवेंट्स होते हैं स्पोर्ट्स इवेंट्स तो हम मैडल के मामले में सबसे नीचे आते हैं एक एक मैडल के लिए हम लोग तरस्ते में दिखते हैं और ऐसे दिल लगता है जैसे चाइना अमरीका सारे मैडल वो ले गए हमारे मे क्या कमी है हमारे में किस चीज की कमी है 140 करोड लोगों के देश में कोई टैलेंट की तो कमी है नहीं टैलेंट तो बहुत है जैसा मैंने बताया ट्राफिक लाइट पे मैंने कितनी बार देखा और इस तरह मेरे मन मेरी आँखों में आसु आजाते हैं कि वो बच्चे जो है इतनी फ्लेक्सिबल उनकी बाड़ी होती है जो ट्राफिक लाइट पे वो करके दिखा रहे होते हैं सो टैलेंट गरीबी पैसे का महताज नहीं है टैलेंट किसी के पास भी हो सकता है पैसे वाले के पास भी हो सकता है गरीब के पास भी टेलेंट हो सकता है in fact हमारे गाओं के अंदर बहुत जादा टेलेंट है लेकिन आज तक कभी उस टेलेंट को किसी ने support नहीं किया अगर उस टेलेंट को support कर दिया जाए तो हम दुनिया के किसी भी देश को sports के facilities, sports के events के अंदर हरा सकते हैं उसको मद्य नज़र रखते हुए हमने केवल और केवल एक ही मकसद से डेली sports university बनाई है ओलंपिक में मेडल लाने के लिए तो आप सब लोगों को उसी एक मकसद से काम करना है कि सब को ओलंपिक में मेडल लाने के तैयारी करनी है होगा उसमें धाई तीन हजार स्टूडेंट्स होंगे असी एकड़ के अंदर वो इनिवस्टी मुंडगा में बनेगी उसमें दो तीन साल लग सकते हैं तीन-चार साल लग सकते हैं लेकिन मुझे बेहत खुशी है कि तब तक डेली sports school यहां पे आया गया और आज यहां पे दस Olympic sports की training दी जा रही है अभी जब मैं घूम रहा था तो मुझे बहुत अच्छा लगा coaches के साथ जब मैंने बात की तो हर coach के अंदर यह confidence था कुछ ने कहा सर दोजार अठाइस में जलूर एक ना एक medal आपको लाके देंगे दोजार बत्तिस में हम आपको medals लाके देंगे तो जो confidence है वो बहुत important है इसका मतलब सब के दिमाग में target बड़ा clear है अरजुन की आँख की तरह है कि भई हमें Olympic में medal लेके आना है और वो confidence है कि हम उसकी तरफ काम कर रहे हैं और हम आपको medal लाके देंगे जैसा अभी आतिशी जी ने बताया जब हम weightlifting के section में गए तो मैडम कर्णम मलेश्वरी ने जी ने कहा कि जब वो अपने time में training किया करती थी और संघर्श कर रही थी तो उनको इस तरह की facilities नहीं मिली तो यहाँ पर आपको best facilities मिल रही है best coaches मिल रहे है आपको यहाँ पर best nutrition मिल रहा है तो मैं समझता हूँ कि आप सब लोगों को अब ये देश की जो इच्छा है आप लोगों के ऊपर देश सारा पैसा खर्च कर रहा है जितने भी पैसे की जरूरत है आपकी सारी facilities free है जो जब देश आपके लिए पैसा खर्च कर रहा है अब आपको भी वो जो trust देश ने आपके अंदर दिखाया है वो trust आपको पूरा करना है और आपको दिन रात मेहनत करके ये सपना देश का पूरा करना है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अभी दस Olympic Sports है इसके बाद जो इन्वस्टी बनेगी उसमें 20 Olympic Sports होंगे इन 20 Olympic Sports के अंदर सारे medal अपने को Olympics के हमारे पास आने चाहिए आप लोगों को बहुत growing test से गुजर के आप यहां पहुँचे हैं सारे levels के test सुए और उसके बाद competition हुआ उसके बाद बता रहे हैं 10,000 से ज़्यादा applications आई थी उन 10,000 से ज़्यादा applications में केवल 172 बच्चों को choose किया गया तो इसका मतलब मैं समझता हूँ आप cream of cream हैं और एक तरह से छटी, साथमी, आठमी के बच्चों को इस level पे जब हमने आपको निकाला है, choose किया है और आपको अंत तक international level पे जब आप खेलते नहीं है हम आपको support करते रहेंगे तो अब आपको मेहनत करनी है, अब आपके उपर है कि जो trust देश ने आपके अंदर दिखाया, वो आपको पूरा करना है और अभी एक बच्ची ने पूछा कि आप हमारी कैसे मदद करेंगे हमें sports नहीं आता ना मुझे आता, ना आतिशी को आता और ना हमारे director education को आता और ना secretary, sports आप लोगों को आता है sports कर्णम मैडम को आता है military मैडम को आता है आप हमें जो बताएंगे कि हमें ये चाहिए हमारे को ये facility चाहिए हमारे को ये और चाहिए आगे बढ़ने के लिए ये हमारा commitment है कि आपको किसी चीज़ की कमी नहीं होने देंगे लेकिन बताना आपको पड़ेगा आज मैं आपको को मैं ये करूँगा मुझे तो पता ही नहीं कि sports क्या होता मुझे तो ABC नहीं आती wrestling के मुझे तो ABC नहीं आती टीटी की मुझे तो ABC नहीं आती lawn tennis के पर हमारा commitment है commitment इसलिए है कि हमें यखीन है कि आप हमें Olympics के अंदर एक दिन भारत का नाम रोशन करके दिखाएंगे आज आपके बीच में आके बहुत अच्छा लगा और ये सारी facilities देखके बहुत अच्छा लगा इतने कम समय के अंदर मातर चार से छे महीने के अंदर आपने national level पे state level पे इतने सारे medal जीत लिए वो एक हमें भी होसला देता है और आपको भी होसला देता है कि भविशे के अंदर हम बहुत अच्छा करके दिखाएंगे best of luck and God bless you